जोगी पठान कोड पंजाब से तो सबसे पहले औल इंडिया रेंग 50 के लिए आपको धेर सारी सुउपकाम ना है तो सौरब के बारे मैं बताना चाहूंगा सौरब पजाब से हैं और इन्होंने इस साल ड्रॉप लेके पढ़ाई की थी इतनी अच्छी रैंक अच्छी की तो सौरब आपकी इंटायर सक्सेश जुरूरी क्या है वो बताईए आपने कम निमसेट के लिए सोचा फिर जब मिलता एक डायरेक्शन मिलती है तो आप अपने अबारे में पूरा डीटेल में बताईए जब मैंने 12 अपनी कम्प्लीट की थी तो मैंने BCA के लिए सोचा था BCA अपना ग्रेजुशन के लिए तो उसके बाद जब BCA में गये तो कई बच्चे से डिसकस कर रहे थे कि इसके बाद NIT से MCA भी कर सकते हैं. BCA से पहले यह सब पता नहीं था. तो फिर उनके साथ-साथ बैठके मुझे इंटरेस्ट हुआ कि मैं भी NIT से MCA करना चाता हूँ. तो मैंने self-study सुरू की. तो उसके लिए मैंने एक बुक खरीदी सर अरिहंत की जो complete package आती है. तो उसको solve किया मतलब इतना, I'm not that much into the NIT preparation at that time. But slowly, फिर मैंने 2022 का paper दिया, preparation करके खुच से. पर लेकिन उसमे मेरी डाई हजार के करीब रेंक है. 2500. तो मैंने सोचा कि अब इससे अच्छा drop ले लेता हूँ, third year के बाद. तो मैंने drop लिया और उसके बाद same book फिर से करना सुरू की. पर लेकिन प्रॉब्लम थी कि मुझे पता नहीं चलता था कि मेरा लेवल किस तरफ मतलब कौन सा लेवल है मेरा तो फिर मैंने सर आपके आपके बार में रिसर्च किया थोड़ा यूट्यूब पर वीडियो देखी सर बच्छों के इंटर्व्यू देखे तो फिर मैंने जैसे कि सब्ट क्लियर आगी पदा चल गी कि सर जो मैट्स है वो तो करना ही करना है मतलब अपना लेवल बढ़ाना ही बढ़ाना है लेकिन अपने मैंटल को अपने माइंड सेट को भी प्रिपेर करना है तो सर वह चीज़े फॉलो करने लग गया और जैसे कि एक दिन के मैं अगर चार-पां फड़ा फिटनेस का भी सोक है तो साम को जिम चले गए रणिंग चले गए तो वह जब आज रिवार निकलना बच्चों से मिलना खेलना तो सर उसने बूत मोटिवेट किया और जिस दिन मैं अपना एक्ट्व जो टेस्ट दे रहा था सर जलंदर में मेरा सेंटर था उस दिन सर में ने पेपर में लिखा कि बी काम आपको जितने कोशन आते हैं उतने करो 30-20-10 से फोलो देट सिक्वेंस ऑफ जॉब ने बताया था सर थी 30 मिनिट्स में मैं 20 मिनिट्स में पिर लर उसके बाद 10 मिनिट्स में कंप्यूटर सर वो फोलो किया उसके बाद सर मतलब की पेप लेख लिए कि हाड और एव नहीं देख लिए टोड़ एव घाल एव फोलो कि अवर फोल देख लिए कि निकले अर एव लिए पैप लिए फोलो किया जो कोशन आरथ था सको किया यो रिपीटेट थैसर देख के खुष ओगया दिल मतलब की उनको भी अच्छी सिक्या और सर बस जब पेपन दे के निकले और 35 कोशन मैंने मैं में किया थे 25 कोशन कुछ मैंने सर लर में किया थे और जो रिपेटेड कोशन थे कर लिए तो मतलब की कॉशन करके आया है और सर इवेंच्टुली रिजल्ट आया और सर ने बिल्कुत सही बोला मेरा बी यह कहता है कई बच्चे बातों को अच्छे से मानते जैसे आपने बहुत छोटी-छोटी बातों को अच्छे से पॉलो किया थर्टी टुटी टैन पेपर में कैसे फीस्पूल लेना अटा पेपर आयगा तो क्या करना है एजी पेपर आयगा तो क्या करना है एक तरह से आपका कोई मांइड सेट नहीं था कि पेपर जैसा आएगा उसके लिए तयार थे कई बच्चे इसलिए नहीं दे पाते हैं अच्छा पढ़ने आथी क्योंकि को माइंड सेट कर लेते हैं कि ऐसा ही पेपर आएगा और थोड़ा भी उससे हटके आता है तो अपने आपको तयार नहीं कर पाते जब कि मैं कितना ज्यादा बोलता हूं कि रोट की कंडिशन पर गाड़ी चला जाती प्री प्लांड नहीं होता तो आपने उसको बहुत लोग को देखके सोजाओ क्योंकि मैं बताता हूं कि ऐसा होता है कि आपको बहुत आलसी मिलने वाले नो बज़े उठ रहे हैं तो अब या तो आप उनके साथ धल जाओगे वह होंगे पचास आप होगे एक अकेले तो मेरा पर्सनल सजिशन है कि आपको पचासों को के कारण मनना है मोटिवेटर की जब भी वो बोलें तो वोलें कि यार वो सौरफ था मेरे साथ इनाइटी में उसके वाइस हम लोगों को फिटनेस के आदत पढ़ गई तो मैंने एक एक्शल सीट बनाई थी उसमें मैंने सारे अपनी जितने भी रैंग अपनी एकुरेसी और साथ में मांक्स कितने आये तो मैं अच्छे से अच्छे से उसको फोरा फिल करता था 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 तो मैं इतना इतना कॉंटिटी पे धियान देता था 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 क्वालिटी पर द्यान देता था मतलब कि मैं हमेशा प्राय करता था कि अच्छी रहे मेरी और देट सेम थिंग हैपने अपने ड्रॉप लिया था तो जो बच्चे ड्रॉप लेने से घबलाते हैं उनके लिए आपको जूनियर्स के लिए आपका क्या मैसेश होगा सबसे पहले ड्लाइमा डिट वज स्वेक्ष्स के मेरे घरवाले क्या सच एमयरे अपने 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 को अपने बारे में सौचने है और और जब भीसेजर्ण लेना तो हन्रेट परसेंट यह नहीं कि 90 परसेंट डेदी आए और टेनफर्ट नकीर तो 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 थैंक्यू बहुत अच्छा लगा आप से बात करके आप ऐसे ही और आपके वजह से कई सारे और इस्टूरिट एक्टिव रहें करना है आपको लोग आपको ऐसे आगे खुब प्रोग्रेस करो वंस अगेंस अल्द बैस्ट एंड कॉंडिश्यूलेशन थैंक्यू सब्सक्राइब